हलो गाईज, वेलकम टू माई यूटूब चैनल नासिंग एजूकेशन तो आज हम लोग बात करने बाले हैं हाइपो ग्लाइसेमिया के साइन एंड सिम्टम्स के बारे में तो हाइपो ग्लाइसेमिया होता क्या है? सबसे पहली बात तो ये तो हाइपो का मतलब होता है लो, कम, ग्लाइसेमिया मतलब की जो हमारा ब्लड है एमिया मतलब ब्लड, ग्लाइ मतलब की ग्लूकोस, हमारे ब्लड के अंदर जो ग्लूकोस का लेवल है वो कम हो गया है, तो जब हमारे ब्लड में ग्लूकोस का लेवल कम होगा तो एक person में क्या-क्या sign and symptoms हैंगे हम उस चीज़ के बारे में बात करेंगे तो हम इसको याद करेंगे एक menomonic से He is tired तो He is tired से हम इसके सारे कई सारे sign and symptoms को learn करेंगे He से होता है headache Is से irritable और sweating T से है tachycardia I stand for irritability R stands for restlessness E stands for excessive hunger D stands for dizziness इसका मतलब है कि headache, irritability, sweating, tachycardia, irritability, restlessness, excessive hunger, or dizziness यह सारे के सारे जो में हैं वो main symptoms हैं हाइपोग्लाइसेमिया के तो इस चीज़ को आप लोग सब याद रखना या आपकी life में आगे आगे आप medical life में, nursing life में या फिर कोई ऐसी general knowledge के रिए बहुत साथा helpful है thank you guys for watching the video and don't forget to like, comment, share and subscribe